नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CHANAKYA PARI पर। आज के इस सेशन में हम mppscforestmains के जो पेपर का खंड अ है उसकी फर्स्ट यूनिट का टेस्ट लेकर आए हैं, जो कि हमारे मध्य प्रदेश की इतिहास, संस्कृति एवं साहित्य का टेस्ट होगा। और ये जो टेस्ट है ये स्वास्तिक एकेडमी इंदौर द्वारा आयोजित कराया गया टेस्ट है। तो आप चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि जो हम आगे और इसी प्रकार के टेस्ट के वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। हमारा पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस पुरातात्विक स्थल से नर्मदा मानव एवं विलुप्त हाथी के जीवाश्म प्राप्त हुए? तो यानी कि जो मध्य प्रदेश में कौन सा पुरातात्विक स्थल है वहाँ से मिले हैं, तो जो हथनोरा है मध्य प्रदेश का, जो वर्तमान के सीहोर जिला जो है, सीहोर जिले में से हथनोरा स्थित है और वहाँ से एक नर्मदा मानव और साथ में ही एक विलुप्त हाथी, जिसे विलुप्त हाथी को क्या कहते थे, विलुप्त हाथी का नाम है स्टेगोडन। क्या नाम है? स्टेगोडन। उसका जीवाश्म मिला है। तो ये कहाँ से मिला है? ये हथनोरा से मिला है। अगला है, महाभारत में वर्णित कारुष देश का संबंध वर्तमान मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो जो महाभारत में जो कारुष देश का जो संबंध है वो वर्तमान के जो है रीवा से संबंधित है। और जो इसका जो कारुष वंश का जो संस्थापक था वो मनु जो थे, राजा मनु, कौन? राजा मनु, उनके पुत्र कारुष को माना जाता है। इसी और यह क्षेत्र जो है मध्य प्रदेश के बघेलखंड क्षेत्र रीवा में आता है। अगला है हमारा, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? रीवा विंध्य प्रदेश की राजधानी थी, सही नहीं है पूछा है हमसे, ये यहाँ याद रख लेना। रीवा विंध्य प्रदेश की राजधानी थी, जबलपुर महाकौशल की राजधानी थी, भोपाल भोपाल राज्य की राजधानी थी और ग्वालियर जो है वो मध्य प्रदेश की राजधानी थी। तो सही नहीं है तो हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, क्योंकि जो ग्वालियर जो है वो मध्य प्रदेश की नहीं थी बल्कि मध्य भारत की थी। किसकी थी? मध्य भारत की थी। और इस ग्वालियर के साथ में एक और कौन सी राजधानी थी मध्य भारत की? वो इंदौर थी। तो हमारा जो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश के मंदसौर के समीप स्थित दशपुर नामक स्थान में सूर्य मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो ये जो करवाया था ये गुप्त सम्राट जो थे कुमार गुप्त द्वितीय ने इसका निर्माण करवाया गया था और ये मंदसौर के अभिलेख में इसका वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है हमारा, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है तथा सूचियों को नीचे दिए गए कूटों का सही प्रयोग करते हुए सही उत्तर का मिलान करना है। यानी कि जो सूची दे रखी है इसको मिलाना है और इसके कोट से इसको सही करना है। तो जो टंट्या भील जो होगा, टंट्या भील का जो हमारा हो जाएगा वो खरगोन हो जाएगा। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका द हो जाएगा टंट्या भील का। जो रानी अवंतीबाई है वो रामगढ़ की थी, तो इसका रानी अवंतीबाई का स हो जाएगा। और जो डेलन शाह है वो नरसिंहपुर के थे, तो इसका क्या हो जाएगा? डेलन शाह का ब हो जाएगा। और जो शंकर शाह थे वो गढ़मंडला के थे। कहाँ के थे? गढ़मंडला के। तो क्या कूट बन रहा है हमारा? द स ब अ। तो ये जो है ऑप्शन बी सही हो जाएगा हमारा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है हमारा, श्री प्रेमचंद उस्ताद का संबंध किस स्वतंत्रता आंदोलन से है? तो इसका जो हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा। जो प्रेमचंद जो थे उनका जो संबंध है वो असहयोग आंदोलन से, इन्होंने असहयोग आंदोलन में हिस्सा लिया था। अगला प्रश्न है हमारा, किस शासक को जनेन्द्र, राजाधिराज, नराधिपति, परमेश्वर आदि उपाधियों से अलंकृत किया गया था? तो इसका जो प्रश्न का आंसर होगा वो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। मिहिर कुल जो थे गुर्जर प्रतिहार वंश के, उनको जनेन्द्र, राजाधिराज और नराधिपति, परमेश्वर आदि उपाधियों से अलंकृत किया गया था। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश के किस महान स्वतंत्रता सेनानी जिसने अंग्रेजी शिक्षा पद्धति का मुखर विरोध किया था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, डॉक्टर हरि सिंह गौर। जो डॉक्टर हरि सिंह गौर थे इन्होंने ही स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने अंग्रेजी शिक्षा पद्धति का मुखर विरोध किया था। अगला है, मध्य प्रदेश के प्रमुख राजवंश एवं उनकी राजधानी से संबंधित कौन सा सही नहीं है पूछा है। तो होलीगर वंश का दशपुर सही है, बुंदेला वंश ओरछा, परमार का इंदौर और कलचुरी का त्रिपुरी। तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कलचुरी का त्रिपुरी सही नहीं है। अगला प्रश्न है हमारा, तीजन बाई प्रसिद्ध है नृत्य कला से, हस्तकला में, रंगमंच में और भजन एवं लोकगीत में। तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा वो क्या होगा? ये जो तीजन बाई जो है ये भजन एवं लोकगीत है, यहाँ लोकगीत नहीं होगा, लोकगीत के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। कुदसिया बेगम, सिकंदर जहां बेगम, साजिदा सुल्तान बेगम और सुल्तान जहां बेगम। तो इनका जो है हमें मिलान करनी है। तो जो कुदरसी कुदरिया बेगम थी, ये इनका जो शासन था ये 1819 से अठारह था, तो इनका जो हो जाएगा वो द हो जाएगा। अगला है सिकंदर जहां बेगम, सिकंदर जहां बेगम का अठारह सौ चौवालीस से अठारह सौ अड़सठ था, तो दूसरे का वो कूट हो जाएगा स। और अगला है साजिदा सुल्तान, जो साजिदा सुल्तान थी इनका जो है उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ पचानवे तक था, तो इनका जो हो जाएगा ब हो जाएगा। और जो लास्ट का बचा है सुल्तान जहां बेगम का उन्नीस सौ एक से उन्नीस सौ छब्बीस का, उनका अ हो जाएगा। तो द स ब अ, तो ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, रानी अवंतीबाई लोधी ने किस अंग्रेज सेनापति को भागने पर मजबूर किया गया था? तो जो रानी अवंतीबाई लोधी थी इन्होंने जो है सेनापति वार्डन जो था उसको भागने पर मजबूर कर दिया था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। अगला प्रश्न है, कोरेगांव व अष्टी के युद्ध का संबंध किस मराठा शासक से है? तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, पेशवा बाजीराव द्वितीय से है कोरेगांव और अष्टी के युद्ध का। अगला है, पुरानी कथाओं के अनुसार भिंड पर किसने शासन किया था? तो जो पुरानी कथाएं थी उनके अनुसार भिंड पे जो शासन है वो राजा शिशुपाल ने किया था। ऑप्शन सही सही हो जाएगा हमारा। अगला प्रश्न है हमारा, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। वापिस कूट वाली सूची आ गई है हमारी।
इंदौर, ग्वालियर, धार, देवास छोटी पाती और देवास बड़ी पाती, और इनके जो संस्थापक हैं उनसे मिलान करना है हमको। तो जो इंदौर का जो संस्थापना इस संस्थापक थे वो मल्हार राव होलकर थे, तो इनका जो है वो ऑप्शन ब हो जाएगा। अगला है हमारा ग्वालियर का, तो ग्वालियर का जो है रणोजी सिंधिया ने की थी, तो इसका हो जाएगा अ, और जो ब और अ, और जो धार है उसकी जो स्थापना है वो आनंद राव पंवार ने की थी, तो इसका सही दे रखा है इसके सामने ही स हो जाएगा। और देवास छोटी पाती, देवास छोटी पाती की स्थापना जो है जीवाजी ने की थी और बड़ी पाती की तुकोजी ने की थी, तो हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है हमारा, किस चंदेल शासक के द्वारा राजधानी परिवर्तित करके खजुराहो को नई राजधानी बनाया गया था? तो ये जो है ये धंगदेव के द्वारा बनाया गया था और धंगदेव ने ही अधिकांश चंदेल मंदिर जो है उनका निर्माण करवाया था। अगला है, परमार वंश के किस शासक ने अपनी राजधानी उज्जैन से जो है धार वंश स्थानांतरित की थी? तो परमार वंश का कौन सा शासक था? तो परमार वंश का जो बेर सिंह द्वितीय था उसने जो है धार से उज्जैन से धार स्थानांतरित की थी। अगला प्रश्न है हमारा, आभीर वंश के अंतिम शासक कौन थे? तो आभीर वंश के अंतिम शासक मंडूलक थे, ऑप्शन ए सही होगा हमारा। अगला प्रश्न है हमारा, ग्वालियर का किला तोमर वंश के अधिकार में कब था? तो जो ग्वालियर का किला है वो तो तोमर वंश के जो अधिकार में है तेरह सौ अट्ठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह तक ईस्वी तक था, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है हमारा, रीवा चावल आंदोलन में शहीद होने वाले देशभक्त थे। जो रीवा का चावल आंदोलन हुआ था उसमें शहीद कौन हुए थे इनमें से? तो उनमें से त्रिभुवन तिवारी और भैरव प्रसाद उमरलिया दोनों हुए थे, तो अ और ब दोनों होगा, ऑप्शन स सही हो जाएगा हमारा। अगला है, भोपाल का जलियांवाला बाग कांड कब हुआ? जो भोपाल का जलियांवाला बाग कांड कब हुआ था? तो वो देश की आज़ादी के बाद हुआ था, यानी कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, जब जो वहाँ का जो नवाब था उसने भीड़ पर गोली चलवा दी थी। अगला है हमारा, मध्य प्रदेश में अठारह सौ स्वतंत्रता संग्राम, जो अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम हुआ था वो शुरू कहाँ से हुआ था? तो वो जो नीमच छावनी थी वहाँ से शुरू हुआ था तीन जून अठारह सौ सत्तावन को। अगला प्रश्न हमारा, होशंग शाह ने किस सदी में मांडू स्वतंत्र राज्य की स्थापना की? जो होशंग शाह था उसने कब स्थापना की थी मांडू की? तो उसने चौदहवीं सदी में की थी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। अगला प्रश्न है हमारा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाली जनजाति, यानी कि जो जनजातियां थी उनमें से किस जनजाति ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लिया था? तो वो भाग लेने वाली जनजाति भील थी। कौन सी थी? भील थी। अगला प्रश्न है हमारा, बोधन दोवा किसका सेनापति था? ये देखिए M P P S C pre 2019 का प्रश्न है, तो ये आपके लिए रिपीट हो सकता है, तो इसको याद रख लीजिएगा। बोधन दौवा किसका सेनापति था? तो जो बोधन दौवा था वो शाहगढ़ के राजा बखतवली का सेनापति था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। अगला है किस जिले में अशोक के अभिलेख पाए गए हैं? तो जो अशोक के अभिलेख कौन से जिले में पाए गए हैं? तो वो दतिया में पाए गए हैं। ऑप्शन डी सही हो जाएगा हमारा। अगला है कौन सा राजा ध्रुपद संगीत के संरक्षक थे? यानी कि जो ये राजा दिए गए हैं तीनों, इनमें से ध्रुपद संगीत के संरक्षक कौन थे? तो ध्रुपद संगीत के जो संरक्षक थे इनमें से कोई नहीं थे, क्योंकि राजा मानसिंह तोमर भी ध्रुपद संगीत के नहीं थे, राजा अशोक भी ध्रुपद संगीत नहीं थे और राजा भोज भी ध्रुपद संगीत के जो संगीत था ध्रुपद संगीत उसके नहीं थे संरक्षक। अगला प्रश्न है हमारा, उरुष रंग एवं अंतराल किस स्थापत्य की विशेषता है? तो उरुष रंग एवं अंतराल जो है बुंदेलखंड स्थापत्य कला की विशेषता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। अगला है गरबा गरबी लोक गायन किस क्षेत्र में प्रचलित है? तो गरबा गरबी लोक गायन जो है वो किसमें प्रसिद्ध है? तो वो निमाड़ में प्रचलित है। तो ऑप्शन हमारा डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, आल्हा गायन के प्रमुख वाद्य यंत्र है। जो आल्हा गायन है उसके प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से है? सितार, तबला, ढोलक, नगाड़े, बांस या चिकारा। तो जो आल्हा गायन के प्रमुख वाद्य यंत्र जो है उसको बताना है, तो वो बांस और चिकारा है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। आल्हा गायन है, जो आल्हा गायन में क्या किया जाता था कि जो आल्हा उदल थे उनकी कथाओं को सुनाया जाता है, आल्हा उदल की कथाओं को, वीर रस प्रधान कथाएं होती है ये। अगला निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने संघर्ष किया? किसने अंग्रेजों से संघर्ष किया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में? तो शहादत खां है ये, जो इंदौर से इसने किया था। कहाँ से किया था? इंदौर से किया था, ये याद रखिएगा। बाकी चंद्रशेखर आज़ाद, राम प्रसाद बिस्मिल और ये माखनलाल चतुर्वेदी, ये जो है ये आज़ाद भारत के समय के आसपास की बात है, यानी कि उन्नीस सौ के बाद की बात है। और ये अठारह सौ सत्तावन की पूछा है तो अठारह सौ सत्तावन की शहादत खां थे। अगले किस ग्रंथ से पता चलता है कि बुद्ध काल में अवंती की राजधानी उज्जैनी थी? किस ग्रंथ से पता चलता था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो पाली ग्रंथ हो जाएगा, ऑप्शन सी से हो जाएगा। जो पाली ग्रंथों में जानकारी मिलती है कि जो बुद्ध काल था उस वक्त अवंती की राजधानी उज्जैनी थी। अगला है सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, साथ में कूट दिए हैं तो इन कूट से मिलान करना है। हमें दे रखा है नावदा टोली, एरन, त्रिपुरी और गुजरा, यानी कि ये अभिलेख जो है कहाँ से मिले या किस साक्ष्य किस रूप में मिले हैं, तो वो हमसे पूछा है। तो इसका जो हमें कूट मिलाना है, तो जो नावदा टोली जो है वो ताम्रपाषणीय संस्कृति है। कौन सी है? ताम्रपाषणी संस्कृति। जो एरण जो है वो सती प्रथा के साक्ष्य मिले हैं एरण से। और जो त्रिपुरी है, त्रिपुरी में सात वाहन एवं क्षत्रों के सिक्के मिले हैं। और जो गुर्जरा अभिलेख है वो अशोक के लघु अभिलेख है। तो इसका जो हमारा कोड होगा वो दो तीन चार एक होगा, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। अगला प्रश्न है हमारा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सहायता की थी? तो किसने अंग्रेजों की सहायता की थी इनमें से? तो इंदौर के होलकर, ग्वालियर के सिंधिया या नागपुर के भोसले या रामगढ़ के लोधी। तो इसमें जो है ग्वालियर के सिंधियाओं ने इनकी सहायता की थी, ऑप्शन बी सही हो जाएगा हमारा। अगला प्रश्न है हमारा, सही जोड़े बनाइए तथा नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर को चयन करना है। कूट वाली वापस आ गई है यहाँ पर, तो क्या कूट है? भोज, दुर्गावती, समुद्रगुप्त और जो है अशोक का दे रखा है। तो जो भोज का जो हो जाएगा वो धार हो जाएगा। भोज के कहाँ के थे? तो धार में थे। जो दुर्गावती है, दुर्गावती कहाँ पर की शासिका थी? तो गोंडवाना की थी। और जो अशोक था, जो अशोक कहाँ का था? अशोक उज्जैन का शासक था और समुद्रगुप्त विदिशा का था। तो इसका जो हमारा आंसर है वो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, गोविंद दास एवं पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र के नेतृत्व में शुरू हुआ नमक सत्याग्रह किस नगर से शुरू हुआ? तो ये किस नगर से शुरू हुआ था? तो ये जबलपुर से शुरू हुआ था, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित सूचियों को सुमेलित करना है। वापस से कूट वाली आ गई है यहाँ पर, तो जो इनको कूट बनाना है, तो अगर आपको सबसे पहले ही मैं बता देता हूँ इसका कूट, तो इसका जो कूट होगा वो जो खेरवार जनजाति है सुअर पूजन करती है, जो सॉरी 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 मिस्टेक हो गई है, एक बार फिर से मिला लेते हैं। ये सैंतीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है? सूचियों को सुमेलित करना है, यानी एक तरफ जनजातियाँ दे रखी है और मिलान करना है। तो जो खेरवार जनजाति है वो चौथरी का कार्य करती हैं और जो कोल जनजाति है वो कत्था बनाने का कार्य करती है। नहीं नहीं गलत हो रहा है मेरे ख्याल से, एक मिनट अपन यहाँ मिला लेते हैं। जो पनिका जनजाति है वो कबीरपंथी जनजाति है, तो स का कौन सा एक होगा? स का एक इन दो में दे रखा है, किसमें दे रखा है? आ, आ, सी और डी में दे रखा है। अगली देख लेते हैं हम, जो खेरवार जनजाति है ये कत्था बनाने का कार्य करती है, तो एक का तीन, अ का तीन किसमें है? तीन इसमें भी है, एक इसमें भी है। तो अब इसमें जो है जो कोल जनजाति है इसका सुअर पूजन होगा या चौधरी होगा या बेगा जनजाति का चौधरी होगा। तो जो कोल जनजाति है उसका चौधरी होगा, जो बेगा जनजाति है इसका सुअर पूजन होगा। तो तीन का जो दो होगा इसमें, यानी कि बेगा वाली चार में दो, तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, जबलपुर सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ था? तो जबलपुर सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ था? तो उसका सही आंसर बताना है, जबलपुर सत्याग्रह जो है 1923 में प्रारंभ हुआ था। अगला है, भारत में इंग्लैंड का कौन सा दूत जहांगीर के पीछे अजमेर से मांडू आया था? तो वह टॉमस रो आया था। कौन आया था? टॉमस रो आया था। हमारा ऑप्शन ए से हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, चलते हैं चालीसवें प्रश्न की ओर। गलत युग्म बताना है। कोहवर बघेली, मोरारला मालवा और हलचल बघेली और सुरेती जो है वो बुंदेली। तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा वो मोरला माल मोरा मोराइता होगा, या मालवा का नहीं है। अगला है हमारा मध्य प्रदेश की प्राचीन संबंध जनपद के संबंध में सही जोड़ी नहीं है। सही जोड़ी कौन सी नहीं है वो बताना है हमें। तो जो है तुंडीकेर, दमोह, चेदी, निमाड़, अवंती, उज्जैन और दर्शाण जो है वो विदिशा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी सही होगा इकतालीस का, क्योंकि जो चेदी थे वो खजुराहो के लिए था, निर्माण के लिए नहीं था। लेकिन हमसे पूछा है सही जोड़ी नहीं है, तो ये ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नौटंकी नामक लोक नाट्य में प्रमुख पात्र को क्या कहा जाता है? तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो मनसुखा हो जाएगा। क्या कहा जाता है प्रमुख पात्र को? मनसुखा कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, मुख्य रूप से किसानों का पर्व कौन सा है? दीपावली, गंगा दशमी, दशहरा या हरेली? तो जो किसानों का जो मुख्य त्यौहार है वो हरेली है। कौन सा है? हरेली है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित युग्मों में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? गड़लिया अविवाहित युवक, गड़लिया अविवाहित युवतियाँ, निर्जा स्त्री पुरुष या आर प्रातिज अविवाहित युवतियाँ। तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा वो चौवालीस का सी हो जाएगा, निर्जा स्त्री पुरुष नहीं होगा। अगला है खजुराहो नृत्य समारोह कब प्रारंभ किया गया? तो खजुराहो नृत्य समारोह जो है वो उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रारंभ किया गया, ऑप्शन बी से हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से सत्य कथन है। इस मेले को जल विहार का मेला भी कहते हैं। चरण पादुका मेला दमोह में लगता है। चरण पादुका मेला मकर संक्रांति के दिन लगता है और उपरोक्त सभी। तो इसका जो आंसर होगा उपरोक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश के उत्सव एवं समारोह के विषय में सत्य कथन युग्म का चयन कीजिए। अनुगुंज उज्जैन टेपा समारोह भोपाल में, लोकरंग समारोह उज्जैन में और रामलीला उत्सव सागर में। तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, जो अनुगंज है कुंज है वो उज्जैन में होता है। अगला है सरहुल किस जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला पर्व है? तो जो सरहुल है वो उरांव जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला पर्व है। किसके द्वारा? उरांव द्वारा। अगला है सयाजी द्वार कहाँ स्थित है? इंदौर, भोजपुर, रीवा या देवास? तो जो सयाजी जो द्वार है वो हमारा देवास में स्थित है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है हमारा विदिशा में स्थित उदयगिरी की गुफा में कितनी गुफाएं हैं? तो उदयगिरी में टोटल बीस गुफा है, तो हमारा ऑप्शन जो है वो बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा चंबल की घाटी में अटेर दुर्ग किसके द्वारा निर्मित किया गया है? तो जो अटेर का जो दुर्ग है वो भदौरियाओं के द्वारा निर्मित किया गया है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अगला है पर्यटक स्थल पचमढ़ी की प्रसिद्धि का कारण क्या है? योगेश्वर नाथ मंदिर, बड़ा अभ्यारण्य, एक सुंदर पहाड़ी सैरगाह या औद्योगिक नगरी। तो इसका जो होगा वो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, एक सुंदर पहाड़ी सैरगाह है और इसे मध्य प्रदेश का कश्मीर भी कहा जाता है। अगला है गुमाओ महल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो गुमाओ महल है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो हिंडोला महल को जो है वो गुमाओ महल भी कहा जाता है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है ताजमहल किस नमूने के आधार पर बनाया गया था? तो जो ताजमहल जो है वो मांडू में जो होशंग शाह का मकबरा है उसी के नमूने के आधार पर बनाया गया है। अगला है निम्न में से कौन सा जैन तीर्थ स्थल नहीं है? सोनगिरी, मुक्तागिरी, सांची या कुंडलवन। तो जैन का स्थान पूछा है इन्होंने, तो जो सांची है वो जैन धर्म से संबंधित नहीं है, यह बौद्ध धर्म की है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है खंडवा में नर्मदा नदी पर एक द्वीप तथा प्रसिद्ध स्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जो होगा वो हनुवंतिया टापू होगा। और जो बनाया गया है नर्मदा नदी पर, ये इंदिरा सागर डैम के पास बनाया गया है। और ये एक कौन सा पर्यटन स्थल है? ये जल पर्यटन स्थल है। कौन सा पर्यटन स्थल है? जल पर्यटन स्थल। अगला प्रश्न है हमारा, महाराजा छत्रसाल की समाधि कहाँ स्थित है? तो महाराजा छत्रसाल की समाधि जो है वो धुबेला में स्थित है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है धार के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो धार के किले का जो निर्माण है वो मोहम्मद तुगलक ने करवाया था, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी जगह धातु शिल्प विशेषकर रथ और पीतल के पहियों के लिए प्रसिद्ध है? तो वो जो है टीकमगढ़ प्रसिद्ध है, ऑप्शन ए हमारा आंसर होगा। अगला है कटनी में झिंझरी गांव एक किस लिए प्रसिद्ध है? जो कटनी का जो झिंझरी गांव है वो किस लिए प्रसिद्ध है? तो वो जो चट्टान एवं जो गुफाओं की चित्रकारी है उसके लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन ए से हो जाएगा। अगला है निमाड़ का रॉबिन हुड किसे कहा जाता है? तो जो निमाड़ का रॉबिन हुड जो है वो भीमा नायक को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? भीमा नायक को। और टंट्या भील को भारत का रॉबिन हुड कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, मिट्टी की बारात किसकी रचना है? तो जो मिट्टी की बारात है वो डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन की रचना है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है हमारा, चटकोरा नृत्य किस जनजाति का लोक नृत्य है? तो जो चटकोरा नृत्य है वो कोरकू जनजाति का लोक नृत्य है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है हाल ही में किसे मध्य प्रदेश की संस्कृति विभाग ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो जो भूरी बाई है इनको संस्कृति विभाग ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। किसको बनाया? भूरी बाई को। अगला निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असत्य है? असत्य पूछा है हमसे, तो मध्य प्रदेश साहित्य परिषद उन्नीस सौ चौवन सही है, हिंदी ग्रंथ अकादमी उन्नीस सौ उनसत्तर सही है, सिंधी अकादमी तिरासी सही है और संस्कृत अकादमी उन्नीस सौ सत्तासी ये गलत हो जाएगा। जो संस्कृत अकादमी है वो उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना नहीं बल्कि उन्नीस सौ पिचासी में हुई है। अगला है कुमार गंधर्व समारोह का आयोजन कहाँ किया जाता है? यानी जो कुमार गंधर्व समारोह का आयोजन होता है वो कहाँ पर होता है? जो कुमार गंधर्व का जो समारोह आयोजन होता है वो शायद इंदौर में होता है। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश में निम्न समारोह व उनके स्थान को चुनिए। सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह, जबलपुर ओरछा उत्सव, निवाड़ी टीकमगढ़, पद्माकर समारोह सागर और माखनलाल चतुर्वेदी समारोह होशंगाबाद। ये गलत हो जाएगा। जो माखनलाल चतुर्वेदी समारोह जो है ये खंडवा में होता है। कहाँ होता है? खंडवा में। एक मिनट, अगला पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। कुमार गंधर्व समारोह का आयोजन कहाँ होता है? कुमार गंधर्व समारोह का आयोजन जो है वो देवास में होता है। ऑप्शन बी से हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, भोपाल राज्य हिंदू सभा की नींव किसके द्वारा डाली गई थी? जो भोपाल राज्य की जो हिंदू सभा की नींव डाली गई थी वो जो है वो मास्टर लाल सिंह द्वारा डाली गई थी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। अगला है, विचार कर गलत युग्म को छाटिए। हंसते हैं रोते हैं शरद जोशी, समर्पण माखनलाल चतुर्वेदी, चांद का मुंह टेढ़ा गजानन माधव मुक्ति बोध और प्राणार्पण बालकृष्ण शर्मा नवीन। तो इसके जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। जो हंसते हैं रोते हैं ये शरद जोशी की रचना नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। कूट मिलान आ गया है वापस से। आ, कौन सा प्रश्न है? सत्तरवा प्रश्न है हमारा कूट मिलान का। इसका जो हमारा कूट होगा, जो महाकवि कालिदास है, सॉरी महाकवि भवभूति जो है उनका उत्तर रामचरित हो जाएगा, कालिदास का मेघदूत हो जाएगा और बाण भट्ट, बाण भट्ट का क्या होगा? तो बाण भट्ट का जो है वो कादम्बरी हो जाएगा और भर्तृहरि का नीति शतक हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चार तीन और दो और एक। अगला प्रश्न है हमारा, संजा के पारंपरिक लोकगीत किसके द्वारा गाए जाते हैं? तो जो संजा के पारंपरिक गीत लोकगीत है वो जो है युवा लड़कियों द्वारा गाए जाते हैं और कहाँ पर गाए जाते हैं? तो ये मालवा में गाए जाते हैं। कहाँ पर? मालवा में। अगला प्रश्न है हमारा, कला विथिका का संबंध किससे है? तो जो कला विथिका का संबंध है वो ग्वालियर से है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है हमारा, छत्रपाल दशक की छत्रसाल दशक की रचना है। जो छत्रसाल दशक है उसकी रचना किसने की है? तो उसकी रचना जो है वो भूषण ने की है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा हमारा। अगला, भारतीय दुर्गों की मणिमाला या भारतीय दुर्ग यानी कि रत्न या भारतीय किलों का जिब्राल्टर किसे कहा जाता है? तो वो ग्वालियर के किले को कहा जाता है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, सुमेलित नहीं है। रामलीला उत्सव भोपाल, कृष्णा राव पंडित समारोह ग्वालियर, नदी महोत्सव जबलपुर और तुलसी जयंती समारोह चित्रकूट। तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो जो नदी महोत्सव जबलपुर ये सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, कैसा छंद बना देती है कि लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई, गजानन्द माधव मुक्तिबोध, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इसके जो लेखक है वो पंडित माखनलाल चतुर्वेदी है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित बोलियों में से कौन मध्य प्रदेश की मूल बोली नहीं है? बुंदेली, निमाड़ी, मालवी या मैथिली। तो इसका जो सही आंसर होगा वो मैथी, ये यहाँ पर यह नहीं होगा, मालवी होगा। और जो मैथिली है ये यूपी की भाषा है और बिहार, यूपी बिहार की भाषा है, ये मध्य प्रदेश की मूल भाषा नहीं है, मूल बोली नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मध्यकाल के साहित्यकार नहीं है पूछा है हमसे। तो इनमें से कौन नहीं है जो भवभूति है या मध्यकाल के साहित्यकार नहीं है। अगला है, आल्हाखंड की रचना किसने की है? तो आल्हाखंड की रचना है वो जगनिक ने की है। ऑप्शन ए से हो जाएगा हमारा।
अगला है शरद ज्योति, शरद जोशी को पद्मश्री पुरस्कार कब प्रदान किया गया? तो शरद जोशी को पद्मश्री पुरस्कार 1990 में प्रदान किया गया, ऑप्शन ए सही होगा हमारा। अगला है मध्य प्रदेश में कोल जनजाति किस जिला समूह में निवास करती है? जो कोल जनजाति का जो जिला समूह है वो कौन सा है? तो कोल जनजाति जो रीवा, सीधी, सतना के इलाके में पाई जाती है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। जंगलियों के भी जंगली किसे कहा गया है? तो जंगलियों के भी जंगली जो है वो भारिया जनजाति को कहा गया है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। अगला है नीचे दिए गए सही जोड़े बनाइए तथा नीचे दिए गए कूट से सही मिलान करना है हमको। जाति दे रखी है और उनके जिले दे रखे हैं, तो इसका हमें मिलान करना है, तो हमारा इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका जो हम मिलान करते हैं तो जो छिंदवाड़ा है, छिंदवाड़ा में भारिया जनजाति पाई जाती है, मंडला में जो गोंड जनजाति मंडला में पाई जाती है, और झाबुआ में जो है वो भील जनजाति पाई जाती है, और शिवपुरी में सहरिया पाई जाती है। हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, दो तीन एक चार। अगला प्रश्न हमारा पचमढ़ी में रहने वाली कोरकू जनजाति के लोग को क्या कहते हैं? तो जो पचमढ़ी में कोरकू जनजाति रह जाती थी इनको बंदोरिया कहा जाता है, बंदोरिया। ऑप्शन डी सही होगा हमारा। अगला है आफ्ताब ए सरोद उपाधि किस संगीतज्ञ को प्रदान की गई? तो आफ्ताब ए सरोद की जो उपाधि है वो हाफिज़ अली खां को प्रदान की गई थी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। अगला है विष्णु चिंचालकर किस क्षेत्र से जुड़े व्यक्ति है? तो जो विष्णु चिंचालकर जो है वो चित्रकला से जुड़े व्यक्ति है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन से नृत्य की एक विशेष मुद्रा फुरहरी है? फुरहरी किस नृत्य की मुद्रा है? तो जो फुरहरी है वो केहरा नृत्य की एक मुद्रा है। अगला है लोक नृत्य के विषय में कौन सा कथन असत्य है? डांडल नृत्य कोरकू जनजाति में पाया जाता है, गेंडी नृत्य भूरिया जनजाति का नृत्य है, या गंवार नृत्य माड़िया जनजाति का नृत्य है, उपरोक्त सभी कथन सत्य है। तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा, हमें असत्य पूछा है तो इसका ऑप्शन ए से हो जाएगा। जो डांडल नृत्य जो है वो कोरकू जनजाति में प्रचलित नहीं है। अगला है जबलपुर होम रूल की स्थापना कब की गई? तो जबलपुर में होम रूल की स्थापना कब हुई थी? तो वो जो हुई थी 1915 में हुई थी, ऑप्शन बी सही होगा हमारा। अगला है बैगा जनजाति मुख्य रूप से कहाँ मिलती है? जो बैगा जनजाति है वो मुख्य रूप से कहाँ मिलती है? तो वो मंडला और बालाघाट जिले में मिलती है। अगला प्रश्न है हमारा, संविधान की किस अनुसूची के मध्य प्रदेश के आदिवासी श्रेणियों को श्रेणीबद्ध किया गया था? इसका जो सही आंसर होगा वो अनुसूची पाँच में होगा, ऑप्शन ए से हो जाएगा। अगला निम्नलिखित में से कौन सी पारधी जनजाति की एक उपजाति है? जो पारधी जनजाति है उसकी उपजाति पूछा है, तो जो गोसाई पारधी जो है वो पारधी जनजाति की उपजाति है। अगला है ख्वाजा नायक का जन्म कहाँ हुआ था? जो ख्वाजा नायक थे उनका जन्म जो है वो वीरीग्राम में हुआ था, ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। अगला है अंग्रेजों द्वारा इंडिया रॉबिन हुड की उपाधि किसे दी गई थी? तो इंडिया का जो रॉबिन हुड है वो तांतिया भील को कहा गया था, और मध्य प्रदेश का जो निमाड़ का जो रॉबिन हुड है वो भीमा नायक है। लेकिन इसका जो हमारा भारत का पूछा है हमसे तो वो तांतिया भील हो जाएगा। अगला है शंकर शाह अठारह सत्तावन की क्रांति का क्षेत्र क्या था? यानी कि जो शंकर शाह थे उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कहाँ से लड़े थे वो? तो इसका जो हमारा सही आंसर होगा वो जबलपुर होगा। जो शंकर शाह जो थे वो उनका एरिया जो जबलपुर के पास जो गढ़मंडला का इलाका आ गया वो इनका था। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश की बुआ के नाम से किसे जाना जाता था? तो मध्य प्रदेश की बुआ के नाम से किसे जाना जाता था? तो मध्य प्रदेश की बुआ के नाम से जमुना देवी को जाना जाता था। और ये प्रथम जो थी वो नेता प्रतिपक्ष रही थी। क्या रही थी? नेता प्रतिपक्ष। और कब बनी थी? ये 2003 में बनी थी जमुना देवी। अगला प्रश्न है हमारा, नरसिंहपुर में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया? नरसिंहपुर में किसने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का? तो वो जो है वो मेहरबान सिंह ने किया था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर नमक बनाकर सत्याग्रह किया गया था? तो मध्य प्रदेश के जो है जबलपुर, सिवनी, सीहोर और खंडवा सभी जगह पर नमक बनाकर सत्याग्रह प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है, रतलाम में महिला सेवा दल की स्थापना निम्न में से किस वर्ष की गई थी? तो महिला सेवा दल की स्थापना जो है वो उन्नीस सौ इकतीस में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ इकतीस में। अगला है, उनतीस जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को जबलपुर के समीप त्रिपुरी में कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन आयोजित हुआ था? तो वो कौन सा अधिवेशन था? वो बावनवा अधिवेशन था त्रिपुरी में। कौन सा था? बावनवा। तो इसका जो हमारा आंसर जो है वो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और दोस्तों ये जो आज का टेस्ट हमारा यहीं पूरा हुआ है और ये जो हमारा पेपर है उसके खंड अ की फर्स्ट यूनिट है। और जैसा कि आप सबको पता है कि 2020 का सिलेबस बदल गया है, उसमें पहले दो पेपर होते थे, अब एक ही पेपर होगा और दो पार्ट में होगा, ए और बी में होगा। ए में कितने प्रश्न होंगे? ए में पचास प्रश्न होंगे और बी में सौ प्रश्न होंगे। ये पचास प्रश्न पाँच यूनिट में डिवाइड है और ये सौ प्रश्न जो है वो दस यूनिट में डिवाइड है और प्रत्येक प्रश्न तीन अंकों का है और एक माइनस मार्किंग भी होगी तो माइनस एक माइनस मार्किंग भी होगी इसमें। तो ये याद रखना, एक पेपर होगा और डेढ़ सौ प्रश्न का होगा, जिसमें से आपकी आज का ये हमारी जो फर्स्ट पार्ट है पार्ट है उसकी फर्स्ट यूनिट का टेस्ट था। और अगर दोस्तों हम आगे भी और इसी प्रकार की और टेस्ट अपलोड करेंगे यूनिट वाइज, तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।